गाइस आप लोगों का इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूँ एक फार्मूला। फार्मूला को कैसे प्रूव किया जाता है। Formula tan x d x integral tan x d x equal to log mod sec x plus c को कैसे प्रूव किया जाता है इतना में, ठीक है। Integral tan x d x, tan x का होता है sine x by cos x. ये फार्मूला टेंथ क्लास में ही आप लोग पढ़े होंगे। ऐसे ही हम लोग टेन एक्स के बदले sine x by cos x लिख दिए। उसके बाद कॉस एक्स को टी मान लिया। कॉस एक्स से टी मानने के बाद इंटीग्रल किए तो इसका इंटीग्रल करने के बाद माइनस साइन एक्स हो गया plus d t d t by d x हो गया। D t by d x होने के बाद डी डी एक्स को इधर ला दिए, minus sine x d x हो गया इक्वल टू डी टी हो गया। वैसे ही वैसे ही यहाँ से यहाँ उतार देने, उतारने के बाद sine x, sine x d x, sine x d x equal to d t है, sine x equal to d t लिख दिया। और जब cos x, cos x equal to cos cos x की जगह पर यहाँ टी माने थे, टी मान लिए, टी लिख लिया और ये माइनस इसमें आ गया, माइनस यहाँ लिख दिया। वैसे ही इसका होता है वन बाई एक्स का, one by x equal to log x, इसका फार्मूला होता है। फार्मूला वन बाई एक्स का इंटीग्रल लॉग एक्स होता है। ऐसी ऐसी ही वन बाई टी के लॉग कर दिया, माइनस लॉग, ये वाला माइनस यहाँ आ गया, इसका हो गया log mod t plus c और टी का फुट कर देंगे मान cos x, minus log t की जगह पर cos x mod cos x plus c और उसके बाद माइनस के यहाँ ले जाएगा तो सेक एक्स हो जाएगा, log mod sec x plus c, proof हो गया भाई।